आप सभी का Super Concept Classes में स्वागत है। और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को Class 10th Social Science के टॉप 40 इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चंस बताने वाला हूं, जो आप लोगों के एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और देखिए यहाँ पर मैं आपको जितना भी क्वेश्चंस बता रहा हूँ, आप लोग खुद से ट्राई करिए आंसर देने का, और कितना आप लोग आंसर सही दे पा रहे हैं आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन पे कमेंट जरूर कर दीजिएगा। और इसके जस्ट बाद मैं आपको एक वीडियो और प्रोवाइड कराने वाला हूं, जहां पर मैं आपको टॉप 7 इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चंस बताऊंगा और बहुत ही सिंपल तरीके से और इजी तरीके से। इसलिए आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए। और आपके कॉन्टैक्ट में जितने भी दोस्त होंगे सबको बताइए आप लोग हमारे चैनल के बारे में, और जो भी चाहिए आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन पे कमेंट कर दीजिए, हर एक चीज़ मैं आप लोगों को प्रोवाइड कराऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं, एक एक करके हर एक क्वेश्चन को देखते हैं। तो हमारे पास जो सबसे पहला प्रश्न है क्या है कि ऐसी सरकार या शासन व्यवस्था जिसकी सत्ता पर किसी प्रकार का कोई अंकुश नहीं होता कहा जाता है, तो इसे हम लोग क्या कहते हैं? इसे हम लोग कहते हैं निरंकुशवाद। क्या कहते हैं? निरंकुशवाद। एक का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर 2 देख लेते हैं। देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 2 यहाँ पर क्या दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 2 दिया गया है कि मतदान के अधिकार को क्या कहा जाता है। तो मतदान के अधिकार को क्या बोलते हैं? मताधिकार बोलते हैं। देखिए एक्चुअल में ये सब जो प्रश्न है मॉडल पेपर का प्रश्न है, लेकिन आप लोग तैयारी करिए क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चन जो पूछे जा रहे हैं मॉडल पेपर से पूछे जा रहे हैं। और यहाँ पर आप लोगों का रिवीजन भी हो जाएगा कि आप लोग कितने क्वेश्चंस को सही कर रहे हैं, कितने क्वेश्चंस को गलत कर रहे हैं। आप लोग ये मत सोचिए कि सर मॉडल पेपर से पढ़ा रहे हैं। देखिए मॉडल पेपर में 200 क्वेश्चन दिया गया है, दो सौ, 200 कम नहीं होता है, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन होता है 200। अगर आप लोग 200 का तैयारी कर लेंगे ना तो जाहिर सी बात है यहीं से हर एक क्वेश्चन पूछे जाएगा, आपका तैयारी हो जाएगा। तो चलिए सर एकदम पुष्पा स्टाइल में कि अभी आपको पढ़ना है तो मैं खाली पढ़ेगा साला, बस यही आपको जानना है कि मैं खाली पढ़ेगा पढ़ेगा पढ़ेगा, मैं खाली पढ़ेगा, मुझे टॉपर बनना है साला, मुझे फर्स्ट डिवीजन आना है साला, ऐसी सब चीज़ आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 3 क्या है देख लीजिए कि बास्तिल किले का पतन कब हुआ। तो बास्तिल किले का जो पतन हुआ था कब हुआ था यहाँ पर आपको बताना है। तो 1789 यानी कि 1789 में इसका पतन हुआ था। 3 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ग। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 4 देख लेते हैं क्या है कि 1815 में आयोजित वियना सम्मेलन की मेजबानी किसने की? किसने किया था? तो मेटरनिख ने किया था। याद रखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर 5 यहाँ पर क्या दिया गया है कि लिब्रे क्या था? तो लिब्रे जो है ये फ्रांसीसी मुद्रा है। क्या है? फ्रांसीसी मुद्रा है आपका लिब्रे। आगे चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 क्या है कि गांधी इरविन समझौता कब हुआ? तो जो आपका गांधी इरविन समझौता है ये आपका कब हुआ था याद रखिएगा, ये आपका हुआ था 5 मार्च 1931 को। ऑप्शन नंबर ख बिल्कुल सही हो जाएगा, 5 मार्च 1931 इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 7 यहाँ पर क्या दिया गया है देख लीजिए कि गांधी जी को पहली बार राष्ट्रपिता कहकर किसने संबोधित किया, यानी सबसे पहले किसने महात्मा गांधी जी को राष्ट्रपिता कहा था? किसने कहा था? सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। 7 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क। आगे चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 क्या है कि गीतांजलि किसकी रचना है? तो गीतांजलि किसकी रचना है आपको बताना है, तो रविंद्रनाथ टैगोर की रचना है। आठ का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर नौ देख लेते हैं क्या है कि हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी की स्थापना किसने की। देखिए यहाँ पर जो चार ऑप्शन दिया गया है कि सुभाष चंद्र बोस, लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और भगत सिंह। तो यहाँ पर ऑप्शन के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो इसका सही आंसर हो जाएगा भगत सिंह, ऑप्शन नंबर घ बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आप लोग कितना उत्तर सही दे पा रहे हैं इस चीज को चेक करिए। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर दस देख लेते हैं और सारा का सारा क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर टेन क्या है कि भारतीय संविधान कब बनकर तैयार हुआ? तो भारत देश का जो संविधान है ये आपका बनकर रेडी हो गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, लेकिन लागू कब हुआ था? तो लागू हुआ था आपका 26 जनवरी 1950 को, और 26 जनवरी को इसीलिए हम लोग गणतंत्र दिवस यानी कि रिपब्लिक डे के रूप में मनाते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 10 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ख, यानी कि छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 11 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 यहाँ पर क्या है, क्या आपके घर में एक दूध देने वाली गाय है, आप इसे किस तरह का संसाधन मानते हैं? देखिए गाय है तो गाय तो भाई सजीव है, इसमें जीवन पाया जाता है, इसलिए यह एक क्या है तो जैव संसाधन है। 11 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर 12 देख लेते हैं क्या है कि जिस भूमि पर खेती की जाती है उसे क्या कहते हैं? तो जिस भूमि पर खेती की जाती है उसे कृषि योग्य भूमि कहते हैं। 12 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह देख लेते हैं क्या है कि बांगर और खादर किस मिट्टी के प्रकार है? तो जो बांगर और खादर जो है वह जलोढ़ मिट्टी के प्रकार है, जलोढ़ मृदा के प्रकार है। तेरह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ग। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पर फोर्टीन देख लेते हैं क्या है कि संयुक्त वन प्रबंधन की उन्नीस सौ अट्ठासी में औपचारिक शुरुआत किस किस राज्य से हुई? तो कहाँ से हुआ था आपको बताना है, तो उड़ीसा से हुआ था। ठीक है, चौदह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ग बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या दिया गया है कि वन विभाग के अनुसार कुल वन क्षेत्र का एक तिहाई हिस्सा किस वन का है? किस वन का है? तो रक्षित वन का है। पंद्रह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ख बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह यहाँ पर क्या दिया गया है आप लोग देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर सोलह दिया गया है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह क्या है कि भारत के पांच प्रतिशत धनी लोग कितने प्रतिशत गरीब लोगों के बराबर संसाधन उपभोग करते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पच्चीस प्रतिशत ऑप्शन नंबर क। फटाफट नोट डाउन कर लीजिए। देखिए सोलह का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर क बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह यहाँ पर क्या है देख लीजिए। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह हमारे पास है कि पश्चिमी राजस्थान में वर्षा जल संग्रहण की रीति किस कारण से कम हो रही है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा इंदिरा गांधी नहर से, बारहमासी जल सुविधा से। ऑप्शन नंबर ख बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है क्योंकि बहुत सारे मॉडल पेपर में ये क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर अठारह यहाँ पर क्या है देख लीजिए। तो क्वेश्चन नंबर अठारह है कि सिंचाई ने कई क्षेत्रों में निम्नलिखित में से कैसे परिवर्तित परिवर्तित कर दिया है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का फसल प्रतिरूप, इसका सही आंसर हो जाएगा।
आगे चलिए क्वेश्चन नंबर 19 यहाँ पर देख लेते हैं क्या है कि प्रचुर मात्रा में जल उपलब्ध होने के बावजूद जल दुर्लभता कैसे होती है। जल दुर्लभता यानी कि जल में कमी, मतलब जल अभी देखिए बहुत ही मतलब कम मात्रा में पाया जा रहा है, तो इसका जो मेन कारण है क्या हो जाएगा कि औद्योगिक कचरों और रसायनों से जल की गुणवत्ता में कमी होना। ऑप्शन नंबर क बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उन्नीस का क्या होगा, ऑप्शन नंबर क बिल्कुल सही होगा। देखिए बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि सर यहाँ पर ख भी होना चाहिए, क्या अत्यधिक प्रयोग से जल की मात्रा में कमी होना। देखिए जल का अत्यधिक प्रयोग होने से भी मतलब एक्चुअल में क्या होता है, जल क्या है एक मतलब नवीकरणीय योग्य संसाधन है, देखिए मतलब पुनः प्राप्त हो जाएगा, लेकिन क्या हो रहा है केमिकल के चलते, कचरा के चलते जल मतलब इतना मतलब प्रदूषित हो जा रहा है, वो जल और किसी काम का नहीं है। इसलिए यहाँ पर उन्नीस का जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर का बिल्कुल सही होगा, इस पर आप लोग टिक करिएगा। क्वेश्चन नंबर 20 यहाँ पर क्या देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर 20 हमारा दिया गया है कि नदियों पर बांध बनाने से क्या नहीं होता है, बताइए क्या नहीं होता है। देखिए यहाँ पर एक मतलब अजीब टाइप का ऑप्शन दिया है सूर्य ग्रहण, तो सूर्य ग्रहण का कोई लेना देना ही नहीं है नदियों पर बांध बनने या फिर नहीं बनने से, यहाँ पर सूर्य ग्रहण का कोई लेना देना नहीं है। इसलिए यहाँ पर 20 का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर घ बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 21, पुष्पा पुष्पाराज मैं साला झुकेगा नहीं, या फिर मैं झुकेगा नहीं साला, लेकिन पुष्पाराज एक ऑप्शन पर आकर झुक जा, झुक जाता है उपयुक्त सभी पर। तो वही वाला प्रश्न है, देखिए क्या है कि यूएनडीपी के अनुसार किसी देश के विकास को आंकने का आधार निम्नलिखित में से कौन सा है। तो प्रति व्यक्ति आय है, बिल्कुल सही है। लोगों की शिक्षा का स्तर ये भी है, लोगों का स्वस्थ स्तर ये भी है, इसलिए यहाँ पर इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर घ, उपरोक्त सभी। पुष्पाराज आकर यहाँ पर झुक जाता है। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 22 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 यहाँ पर क्या दिया गया देख लीजिए कि विश्व बैंक की विश्व विकास रिपोर्ट 2017 के अनुसार 2017 के अनुसार क्या है, तो वे देश जिनकी प्रति व्यक्ति आय क्या है बारह हज़ार छप्पन डॉलर प्रति वर्ष या उससे अधिक है, वे समृद्ध देश है, बिल्कुल सही बात है। और वे देश जिनकी प्रति व्यक्ति आय नौ सौ पंचानवे डॉलर प्रति वर्ष या उससे कम है, तो वे निम्न आय वाले देश है, बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर क भी सही है, ऑप्शन नंबर ख भी सही है। इसलिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ग, यानी कि क और ख दोनों सही है। ठीक है, बाईस का क्या होगा, ऑप्शन नंबर ग बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर तेईस देख लेते हैं क्या है कि प्रति व्यक्ति आय को क्या कहा जाता है। तो प्रति व्यक्ति आय को औसत आय कहा जाता है, एवरेज इनकम कहा जाता है। 23 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 24 देख लीजिए यहाँ पर क्या दिया गया है, जिसे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर दिया गया है कि इनमें से कौन भावी पीढ़ी के कल्याण को परिभाषित करता है। तो इसका हो जाएगा सही आंसर धारणीय विकास। ठीक है, 24 का राइट आंसर ऑप्शन नंबर ग बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 25 यहाँ पर क्या है देख लीजिए कि सेवा क्षेत्र में इनमें से किस तरह की गतिविधियां शामिल है। सेवा क्षेत्र में क्या होता है, जो हमारे तृतीय क्षेत्र वाला जो आता है जहां पर सेवा प्रदान किया जाता है, इसका सही आंसर हो जाएगा परिवहन, संचार और बैंकिंग। यहाँ से सेवा हमें मिलता है, इसलिए 25 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ग, यानी कि परिवहन, संचार और बैंकिंग।
क्वेश्चन नंबर 26 क्या है, देख लीजिए कि जीडीपी का विस्तारित रूप निम्न में से कौन सा है। तो जीडीपी का माने होता है सकल घरेलू उत्पाद, यानी कि ऑप्शन नंबर ख बिल्कुल सही, सकल घरेलू उत्पाद। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 27 क्या है, देख लीजिए कि नरेगा 2005, जिसको हम लोग मनरेगा भी बोलते हैं, कि राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम जो 2005 है, इसके अनुसार सरकार द्वारा गारंटी के रोजगार के दिनों की संख्या, माने कितने दिनों के लिए यहाँ पर रोजगार दिया जाता है, काम दिया जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 100 दिन। लेकिन यहाँ पर ऑप्शन नंबर क में भी 100 दिन है और ऑप्शन नंबर घ में भी 100 दिन है, खैर कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक्चुअल में इसका जो सही आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, 100 दिन इसका सही आंसर होगा। यहाँ पर 100 दिन का काम दिया जाता है। आगे चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए क्या दिया गया है, क्वेश्चन नंबर 28 क्या है कि सवेतन छुट्टी का प्रावधान किस क्षेत्र में होता है। वेतन भी मिलेगा, छुट्टी भी मिलेगा, किसमें मिलेगा, तो संगठित क्षेत्र में मिलेगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ख बिल्कुल सही आंसर। क्वेश्चन नंबर 29 देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर 29 यहाँ पर क्या दिया गया है कि अल्प बेरोजगारी उस अवस्था में पाई जाती है जब लोग क्या होते हैं, यहाँ पर आपको बताना है। तो जब लोग क्या होते हैं कि अपनी कार्य क्षमता से कम कार्य कर रहे होते हैं, तब उस केस में ये चीज हो जाता है। ऑप्शन नंबर ग इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 30 यहाँ पर क्या दिया गया है कि उत्पादन और उपभोक्ता के बीच संबंध कौन स्थापित करता है, तो कौन करता है, तृतीयक क्षेत्र करता है। देखिए सर एक बात को समझ लीजिए, जो प्राथमिक क्षेत्र होता है वहां से हमारा क्या होता है, उत्पादन होता है। द्वितीयक क्षेत्र में क्या होता है, जो उत्पादित वस्तु है उसको मतलब थोड़ा मतलब अच्छे तरीके से बदला जाता है ताकि जो उपभोक्ता हो वह उस चीज को उपयोग कर सके। और जो तृतीय क्षेत्र होता है क्या हो, तो सेवा देता है, इसलिए यहाँ पर ये दोनों मतलब जो है इसी के ऊपर लिंक है, ठीक, ठीक है, तृतीय क्षेत्र के ऊपर ही लिंक है। इसलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ग हो जाएगा, तृतीय क्षेत्र इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन यहाँ पर क्या दिया गया है देख सकते हैं, तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन दिया गया है कि नियंत्रण एवं संतुलन की व्यवस्था का संबंध सत्ता की साझेदारी के निम्न में से किस रूप से है, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका क्षैतिज वितरण, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क, यानी कि सत्ता का क्षैतिज वितरण। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू क्या देख लीजिए कि सात आकर संघ बनाने का उदाहरण निम्न में से कौन देश, कौन देश है, ठीक है, कौन में से देश में है आपको बताना है। तो ये हो जाएगा आपका संयुक्त राज्य अमेरिका, यानी कि USA, United State of America. Thirty two का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ग। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री यहाँ पर देख लेते हैं क्या दिया गया है कि भारत में विकेंद्रीकरण के तहत कई ग्राम पंचायतों को मिलाकर किसका गठन होता है, तो गठन होता है पंचायत समिति का। तैंतीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर घ बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस यहाँ पर क्या दिया गया देख लीजिए कि सत्ता का विकेंद्रीकरण में निम्न में कौन शामिल है, कौन शामिल है आपको बताना है। तो इसमें हमारा केंद्र सरकार, राज्य सरकार और स्थानीय सरकार तीनों शामिल है, तो ऑप्शन नंबर घ बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव यहाँ पर क्या दिया गया देख लीजिए कि नगर निगम के प्रधान को क्या कहते हैं, तो नगर निगम का जो प्रधान होता है उसको कहा जाता है मेयर, ठीक है। पैंतीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ग बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस यहाँ पर देख लीजिए क्या दिया गया है कि बोलीविया की सरकार ने क्या है, कोचबम्बा शहर में जलपूर्ति का अधिकार किसे बेच दिया था? तो किसे बेच दिया था? तो बहुराष्ट्रीय कंपनी को बेच दिया गया, बेच दिया था। तो 36 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ग बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर सैंतीस यहाँ पर देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर सैंतीस यहाँ पर क्या दिया गया है कि निम्न में कौन असत्य है। देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ख बिल्कुल सही हो जाएगा कि आंदोलन कभी राजनीतिक दल का रूप नहीं लेते हैं। देखिए कोई बच्चे बोलेंगे सर ऑप्शन नंबर ग होगा, तो सर ऑप्शन नंबर ग नहीं होगा। आप लोग गूगल में सर्च करिए, क्या सर्च करिएगा, यहाँ पर ये जो चीज़ दिया गया है इसी चीज़ को सर्च करिएगा, साफ साफ लिखा रहेगा कि जो व्यवसाय समूह होते हैं वो अक्सर क्या करते हैं, पेशेवर लॉबिस्ट नियुक्त करते हैं। ये वाला जो कथन है ये एकदम बिल्कुल सत्य कथन है, ये सत्य कथन है, लेकिन ये वाला जो ख नंबर में दिया गया है ये एक असत्य कथन है, ठीक है। तो यहाँ पर इसीलिए 37 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ख हो जाएगा। मुझे पता है कि आप लोग कमेंट्स करेंगे, इसलिए मैं आपसे बार बार कह रहा हूँ कि आप लोग गूगल में जाकर इस चीज़ को सर्च करिए, देखिए आपको इसका उत्तर मिल जाएगा। बात के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्वेश्चन नंबर 38 देख लीजिए, यहाँ पर भी एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन है जो मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। क्वेश्चन नंबर 38 में क्या है कि भारत में केंद्र में गठबंधन सरकार की शुरुआत किस दशक से प्रारंभ हुई? जो गठबंधन सरकार का जो स्टार्टिंग हुआ था कब से हुआ था? देखिए अगर एक्चुअल में कहा जाए तो गठबंधन सरकार का जो स्टार्टिंग है 1977 है, 1977 से स्टार्ट हुआ था। लेकिन अगर बात किया जाए मतलब वह कौन सा, जैसे कि गठबंधन जो सरकार बना था जिन्होंने कंप्लीट जो अपना पाँच साल का जो मतलब कार्यकाल होता है पूरा किया था, तो वह हुआ था हमारा उन्नीस सौ निन्यानवे से हुआ था, हमारा उन्नीस सौ निन्यानवे से मतलब 2004 तक हमारा हुआ था, ठीक है। इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। लेकिन यहाँ पर हमें जो क्वेश्चन दिया गया है देख लीजिए क्या है कि भारत में केंद्र में गठबंधन सरकार की शुरुआत किस दशक से प्रारंभ हुई। तो देखिए मैंने जहां तक देखा 1977 इसका आंसर दिया हुआ था, गूगल वगैरह में देखा, लेकिन अभी जो आपका गेस पेपर आया हुआ है, गेस पेपर में आपका आंसर दिया हुआ है 1990, ठीक है। अड़तीस का गेस पेपर में आंसर दिया गया है 1990, तो इसको आप लोग थोड़ा सा एक बार देख लीजिएगा कि क्या होगा, ठीक है। 38 का गेस पेपर में 1990 दिया गया है और गूगल में 1977 दिया गया है। यहाँ पर एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन है। चलिए आगे चलते क्वेश्चन नंबर 39 देख लेते हैं क्या कि भारत में अवशिष्ट या फिर इनकी जो बाकी बचे जो विषय है किसके अधिकार क्षेत्र में आते हैं, तो याद रखिएगा ये हमारा केंद्र सरकार के क्षेत्र में आते हैं, केंद्र सरकार इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 40 जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है, और आप लोग बताइए इस क्वेश्चन का आंसर देकर कि आप लोगों का कितना नंबर आया है। तो देखिए हमारे पास जो क्वेश्चन नंबर 40 है क्या है कि भारतीय संघवाद का तीसरा स्तर कौन सा है। तो एक तो हमारा केंद्र सरकार होता है, एक हमारा राज्य सरकार होता है, ये तो दो हो गया, और जो तीसरा वाला हमारा है ना सर, ये जो स्थानीय सरकार है ये हमारा तीसरा वाला है। तो यहाँ पर मैंने आपको कंप्लीट हर एक चीज़ का आंसर बताया, कैसे क्या हो रहा है हर एक चीज़ बता दिया। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, जितना हो सके वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।